जय हिंद। आज हम समझने वाले हैं कि Silk worm का पालन पोषण कैसे किया जाता है और Silk worm से सिल्क के कपड़े कैसे बनाए जाते हैं। सिल्क बनाने के प्रक्रिया एक इंसेक्ट से होती है। यह इंसेक्ट्स को Silk moth कहा जाता है। यह एक वाइट कलर का कीट है। एक फीमेल सिल्क सौ अंडे देती है, जिसे एक सूटेबल टेम्परेचर में रखा जाता है। अंडों से लार्वा निकलता है, जिसे हम कैटरपिलर या Silk worm कहते हैं। यह रेशमी कीट को साफ बॉक्स में रखा जाता है। ये पच्चीस से तीस दिनों तक शहतूत के पत्ते पर अपना भोजन करते हैं और आकार में बढ़ते हैं। रेशमी कीट तब एक सीक्रेट लिक्विड निकालता है, जो एयर के कांटेक्ट में आने के कारण वह सख्त हो जाता है और एक महीन धागों में बदल जाता है, जो एक प्रोटीन से बना होता है। कैटरपिलर इन मही, इन महीने, इन महीन रेशों को खुद को ही पूरी तरह से ढक लेता है। इस, इसी आवरण को cocoon कहते हैं। रेशमी कीट cocoon के अंदर रेशम के कीड़े के रूप में विकसित होता है।
इसके बाद reeling किया जाता है। reeling में सारे cocoon को एकत्र किया जाता है और इस cocoon को स्टीम के भाप में लाया जाता है। स्टीम माने भाप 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 के कांटेक्ट में लाया जाता है, जिसके कारण सारे cocoon के अंदर से जितने रेशमी कीट होते हैं वो सारे निकल जाते हैं। फिर इसके बाद डाइंग किया जाता है। डाइंग में सारे वो सिल्क को कलर किया जाता है, फिर फिर कताई बुनाई के लिए भेज दिया जाता है। धन्यवाद। इस वीडियो में यहीं तक, और मिलते हैं किसी और नए टॉपिक पर।